भूगोल का गौरव, प्रकृति का पुण्य लीला स्थल कहाँ, फैला मनोहर गिरि हिमालय और गंगा जल कहाँ, संपूर्ण देशों से अधिक किस देश का उत्कर्ष है, उसका कि जो ऋषि भूमि है वह कौन भारतवर्ष है। जी हाँ, वो भारतवर्ष है। नमस्कार, मैं अनुराधा पांडे आप सभी का एक बार फिर स्वागत करती हूँ आपके अपने चहीते कार्यक्रम में जिसका नाम है Chameli. और इस कार्यक्रम में इस बार हम एक ऐसे गणमान्य व्यक्ति को आपसे मिलवाने जा रहे हैं जो हमारी बहुत मायने में मदद करते हैं, देश की सेवा करते हैं और मैं ये कहूँगी कि जन समुदाय की सीधे-सीधे ये सेवा करते हैं। जी हाँ, आज के विशिष्ट अतिथि, मैं स्वागत करूँगी आज के हमारे विशिष्ट अतिथि का, श्रीमान Dasari Balaiah जी का, जो कि Regional Passport Officer हैं, साथ ही Telangana के शाखा प्रमुख भी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
Thank you.
आपने अपने व्यस्ततम समय में से समय निकाल कर यहाँ पर हमारे साथ स्टूडियो में मुखातिब हुए, आप आए और हमसे बातचीत करने के लिए हमारे बहुत सारे जो डाउट्स रहते हैं उनको हम आज क्लियर करेंगे आपसे। और मुझे उम्मीद है कि ये कार्यक्रम के माध्यम से हमारी जो जन समुदाय है, जो जनता है, जो इस कार्यक्रम को देख रही होगी, उनको बहुत लाभ आज पहुँचने वाला है।
ये हमारा सौभाग्य है मैडम, दूरदर्शन के माध्यम से और आपकी द्वारा जन को हम पहुँच पाए और उसका जो भी संदेह है उसको निवृत्ति कर पाए।
जी, सबसे पहले सर मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि किस तरह से आपने सोचा कि मुझे इस मुकाम पर पहुँचना है या मुझे जन समुदाय की सेवा करनी है। अक्सर हम देखते हैं घरों में कि लोग बोलते हैं, हमारे माता-पिता बोलते हैं कि या तो आप डॉक्टर बन जाइए या फिर इंजीनियर बन जाइए, तो आप इस तरह की सेवा में कैसे आ पाए?
बचपन में जो है हम सब पढ़ते रहते हैं।
जी।
और मुझे याद है मैं आठवीं कक्षा में मेरा गांव में जो है एक जवान ऑफिसर आए थे उसकी सारे टीम के साथ।
हम्म।
वो ऑफिसर, जो जवान ऑफिसर जो है वहाँ की जो सड़कें बनाने में और वहाँ की जो भी गंदगी मिटाने में कुछ काम करते थे।
जी।
उसको जो भी वो कहता था, जो भी आर्डर देता था, उसको सारे जो है मानते थे, उसको यस सर यस सर कहते थे।
हम्म।
वो सारे, वो जब मैं बचपन में जो है आठवें क्लास में उसको देखते हुए मुझे लगा कि हम अच्छा अगर हम अच्छा पढ़े, अच्छा अफसर बन जाए, सो हम समाज के लिए बहुत सेवा कर सकता है, हमारा बात को बहुत लोग मानेगा।
हाँ। जी।
वो मेरा बचपन में जो है दिमाग में बहुत अच्छा तरफ से घुस गया है।
हाँ।
उसको देते हुए हमें आगे बढ़ते पढ़ते पढ़ते आगे बढ़ गया।
हम्म।
बाद में यूपीएससी में सिलेक्शन होते हुए ये यहाँ ये मुकाम तक हम पहुँच गया है।
हम्म। जी, तो ये आपने बहुत अच्छी बात बताई कि अक्सर बचपन में कुछ ऐसा जो हमारे साथ घटना घटित होती है वो हमारे मन में कहीं न कहीं असर करती है और उसी का परिणाम होता है जो हम आगे जीवन में आगे चलकर जो भी करते हैं।
जी। जी। जी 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 जी।
तो आपने ये बहुत अच्छी आपने एक जो सोच थी आपके अंदर कि जन समुदाय की अगर सेवा करनी है तो उसके लिए पढ़ाई करना बहुत आवश्यक है और पढ़ाई करने के बाद ही अगर हम कुछ बात समाज में रखते हैं, बोलते हैं तो उसका जो वैल्यू होता है वो अधिक होता है, लोग बातों को मानते हैं, लोग सुनते हैं। आपके कार्यालय में वैसे अ, मैंने देखा पिछले कई वर्षों से काफ़ी बदलाव हुआ है, काफ़ी नए-नए कार्यक्रम आए हैं पासपोर्ट सेवाओं को लेकर, तो उनके बारे में मैं जानना चाहूँगी कि आज जो सुविधाएं हैं वो क्या-क्या सुविधाएं हैं। अगर हम एक पासपोर्ट बनवाने जाते हैं तो पहले की अपेक्षा अब क्या-क्या हमें सुविधा वहाँ पर प्राप्त है?
जी, दस बारह साल के पहले पासपोर्ट बनाना बहुत कठिन प्रयास हुआ करती थी। लोग आके ऑफिस के सामने बहुत लंबी लंबी लाइन लगाना, हफ्तों महीने वेट करना, ये सारे हुआ करते थे। बाद में हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, विदेशी मंत्रालय और भारत सरकार, ये सारे सोचते हुए जो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को सहारा लेते हुए टाटा कंसल्टेंसी सर्विस से मिलते हुए एक पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट को शुरू किया है 2011-12 में।
हम्म। जी।
उससे जो है एक ही पासपोर्ट ऑफिस में केंद्रीकृत हुआ पासपोर्ट इशुएंस इशुएंस प्रोसेस को जो है अलग अलग ऑफिस में बंटवारा कर दिया है।
हम्म।
वैसे अभी Telangana में जो है सिकंदराबाद में रहते हुए Regional Passport ऑफिस में सारे पासपोर्ट इशू करते थे एक ज़माने में।
हम्म।
2011 में जैसे पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट शुरू हो गया है, पांच पासपोर्ट सेवा केंद्र शुरू हो गया है।
अच्छा।
हैदराबाद नगर में तीन है, निजामाबाद जिला में एक है और करीमनगर जिला में एक है।
हम्म। अच्छा।
वैसे ये एक ऑफिस से जो है होने वाले पासपोर्ट इश्यूएंस काम को अलग अलग जगह में बांट लिया है। ऐसा करते हुए पासपोर्ट इश्यूएंस को जो है जनता तक, अपने द्वार तक लेने के लिए प्रयास किया है। और इसके पहले मैनुअल एप्लीकेशन का प्रोसेस हुआ करते थे, अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस को शुरू कर दिया है। कोई भी व्यक्ति वो पासपोर्ट सेवा लेने के लिए पासपोर्ट रिलेटेड सेवा यानी पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट हो और कोई अगर पासपोर्ट को सरेंडर करना है वो सरेंडर सर्टिफिकेट हो, ये सेवा लेने के लिए जो है W W W passport India dot G O V dot in ये वेबसाइट में लॉगिन होते हुए हमारी पर्टिकुलर्स को दर्ज करते हुए एक यूज़र आईडी पासवर्ड बनाते हुए आसानी से अपना एप्लीकेशन सबमिट कर सकता है, अपना पेमेंट ऑनलाइन में कर, पेमेंट कर सकता है और अपॉइंटमेंट भी बुक करके उस अपॉइंटमेंट भी के दिन में उस समय में जो है जो अपना नज़दीकी पासपोर्ट सेवा केंद्र को जाते हुए ये पासपोर्ट एप्लीकेशन प्रोसेस को कंप्लीट कर सकता है।
जी।
आजकल मोबाइल फ़ोन का ज़माना है, हर आदमी के पास स्मार्टफोन है।
जी।
वो स्मार्टफोन में जो है एम पासपोर्ट सेवा ऐप को डाउनलोड करते हुए आसानी से आसानी से अपना पासपोर्ट एप्लीकेशन सबमिट कर सकता है और उसका जो भी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन है उसमें वो खुद देख सक देख के अपना जो पासपोर्ट इशुएंस प्रक्रिया को जो है प्लान कर सकता है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। तो सर ये तो आपने बताया कि अगर कोई पढ़ा लिखा इंसान है तो वो ऑनलाइन में जाकर अपना पासपोर्ट के लिए वो अपने फॉर्म फिल कर सकता है या उसको भर सकता है और वो अपना अपॉइंटमेंट ले सकता है, या फिर हम ऐप के द्वारा भी ये कार्य कर सकते हैं। लेकिन हमारे जो जन समुदाय में कुछ ऐसे लोग भी हैं जैसे बुज़ुर्ग हैं या जो कम पढ़े लिखे हैं, जिन्हें उतना एप्लीकेशंस का ज्ञान नहीं है, उनके लिए आपके पास क्या सेवाएं हैं?
हाँ जी, इस संदर्भ में ये सोचते हुए जो है हर स्टेट में जो ई सेवा सेंटर्स होते हैं वो सरकारी द्वारा चलाते हुए, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा चलाते हुए ई सेवा सेंटर या मी सेवा सेंटर्स रहता है, वह निर्णीत रसुम कलेक्ट करते हुए एप्लीकेशन का सबमिशन हो रहा है।
जी। हम्म हम्म।
और केंद्र प्रभुत्व ने ये भी सोचा है ये कॉमन सर्विस सेंटर्स को खोलने से पोस्ट ऑफिस में ये बहुत सेंटर्स खुले हुए हैं, वहाँ जो है एप्लीकेंट अपना डिटेल्स के साथ जाके वह एक निर्णीत फीस पे करते हुए अपना एप्लीकेशन को सबमिट कर सकता है।
हम्म। जी, तो ये बहुत अच्छी आपने जानकारी दी। जो हमारे दर्शक हैं जो ये कार्यक्रम देख रहे हैं उन्हें ज़रूर इस बात का ज्ञान हो जाएगा कि किस तरह से वो घर बैठे अपना एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं और अपने मोबाइल के द्वारा भी, ऐप के द्वारा भी वो पासपोर्ट से, का सेवा ले सकते हैं, या फिर वो ई सेवा या मी सेवा में जाकर भी अपना फॉर्म फिल करा सकते हैं।
इसके अलावा common service centres which are available in the post office
ji, common जो पोस्ट ऑफिस में उपलब्ध हैं वहाँ पर भी वो जाकर अपने जो पासपोर्ट के फॉर्म वगैरह हैं वो फिल करा सकते हैं और उसे जमा करा सकते हैं।
post office में। जी जी जी। जी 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 जी।
जी सर, मैं एक और चीज़ मेरे दिमाग में आता है, जैसे हैदराबाद है, ये कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, यहाँ पर अनेक भाषा भाषी, अनेक प्रदेशों से लोग आकर रहते हैं, अलग-अलग तबकों के लोग हैं, अलग-अलग भाषा प्रांत के लोग यहाँ आकर रहते हैं। ऐसे में आपका जो पासपोर्ट केंद्र सेवा है, वहाँ पर किस भाषा का आप लोग प्रयोग करते हैं या कैसे लोगों, जन समुदाय के साथ आप लोग कैसे कनेक्ट करते हैं?
जी, हैदराबाद जो है एक हैदराबाद और Telangana क्षेत्र जो है भारत की सेंटर में लोकेट हुआ है।
जी।
यह भिन्न क्षेत्र की भिन्न भाषा लोगों के आते हैं। यहाँ हिंदी बहुत आसानी से बात किया जाता है, समझा जाता है। सो मोस्टली हमारा जो पासपोर्ट सेवा केंद्र में जो भाषा जो है हिंदी में चलती है, बातचीत करने में और ये सारे हिंदी में चलती है।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
और अगर मान लो अगर किसी का हिंदी नहीं आता तो उसमें इंग्लिश में बा, बात किया जाता है।
हाँ।
अगर मान लो तेलुगु में आता है वो तेलुगु में बात किया जाता है।
जी।
बट मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है उसी हिंदी में जो है बहुत ज़्यादा से बात हो रही है और लोगों में भी बहुत कंफर्ट है हिंदी में बात करने में, समझाने में, समझने में।
हाँ। जी जी।
सो हिंदी में अपना अपना ईज़ भी रहता है।
जी।
सो हिंदी बहुत कंफर्टेबली Telangana क्षेत्र में यूज़ हो रहा है।
तो निश्चय ही आपके कार्यालय में भी हिंदी को बढ़ाने के लिए आप लोग कुछ कार्यक्रम भी करते होंगे।
जी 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 जी।
जी।
वैसे आपको मालूम है गाँव क्षेत्र में है दसवीं क्लास तक हिंदी होते हैं, बट हिंदी ऐसा एक माध्यम है वो हम सारे भारत देश को जो है हर स्टेट को एक तार में जुड़ती है।
हम्म। हम्म।
और सो वो हिंदी का जो रुचि और उसे हिंदी साहित्य का जो है महोन्नत उसका जो है वो लेते हुए जो है सारे Telangana वासी और आंध्र में भी जो है हिंदी का अच्छा बढ़ावा है और हिंदी समझने में, बात करने में और काम करने में कोई परेशानी नहीं है।
वाह, ये बहुत अच्छी आपने बात कही सर कि हिंदी को हम बढ़ावा दे रहे हैं, साथ ही साथ जितने जो अलग-अलग प्रांत के लोग हैं उन्हें भी कोई परेशानी नहीं होती अगर वो हिंदी में आपसे आकर बात करते हैं।
जी। जी।
तो आपके सॉफ्टवेयर वगैरह भी सब डेवलप हुए हैं आपके?
हाँ जी, हर कंप्यूटर में हमारा कार्यालय में हर कंप्यूटर में जो है हिंदी सॉफ्टवेयर की लोडिंग हुआ है और हर कार्यालय का एम्प्लॉई से हम आ, हमारा एक निवेदन है, स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन है, वो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा हिंदी में काम करे। ये वो या नोट हो, नोट शीट हो या आर्डर हो या कोई सर्कुलर हो, ये सारे जो है हिंदी में करने की प्रयास कर रहा है। और इंग्लिश राजभाषा की है ही, पर इसके साथ जो है हिंदी का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग कर रहा है।
प्रयोग करना है।
और कुछ महीने के पहले हमारा संसदीय कमेटी ने आई थी, राजभाषा की जो देखने वाली कमेटी आई थी, वो आने के बाद जो है गाँव क्षेत्र में होते नाते भी हमारा जो क्षेत्र में Telangana क्षेत्र में जो हिंदी का जो भी हमें कार्रवाई कर रहे हैं उससे बहुत प्रसन्न हुई।
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
और हमारा जॉइंट सेक्रेटरी साहब भी आए थे, वो भी जो है हमारा काम को देखते हुए वो हिंदी का इंकरेजमेंट करना या हिंदी को प्रयोग करना, हिंदी में काम करना, ये सारे चीज़ें देखते हुए हमें बहुत प्रशंसा मिली है।
हम्म। अच्छा। अच्छा जी बिल्कुल, ये बात जैसे हमारे साहित्य में भी कही जाती है और बहुत सारे कवियों ने भी कही है कि अपनी भाषा सीखना बहुत ही गर्व की बात होती है।
जी।
और भारतेंदु जी ने तो कहा है कि निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिय के शूल। अगर हमें अपनी भाषा नहीं आती है तो उससे बड़ा दुख और कोई नहीं हो सकता।
जी जी जी।
जैसे तेलुगु आप बोलते हैं घर में, तो तेलुगु भी हमें सीखना चाहिए और साथ ही साथ हिंदी को भी सीखना चाहिए।
जी जी। और कहने की बात यह है तेलुगु हिंदी बहुत आ, मिलती है।
जी। जी।
अगर अच्छा तेलुगु अगर कोई बात करे, अच्छा तेलुगु वो पढ़ पाए, अच्छा तेलुगु बोल पाए, उसको हिंदी सीखना बोलना बहुत आसान है।
हाँ। हम्म।
बहुत शब्द बहुत मिलती है हिंदी में।
अच्छा, अब जब हिंदी की बात हो रही है सर, तो आपके विदेश मंत्रालय से एक कार्यक्रम अ, मैंने सुना है किया जा रहा है फिजी में, तो उसके बारे में कुछ बताइए।
विश्व हिंदी दिवस को जो है वो सेलिब्रेशन करते हुए एक सम्मेलन फिजी में हो रहा है फरवरी में।
हम्म। हम्म।
इसके जो है सारे जाने माने कलाकार और हिंदी में बढ़ा हिंदी बढ़ा बढ़ाने की कोशिश करने वाले की एक फिजी सरकार की सहयोग से एक मीटिंग हो रहा है, एक सम्मेलन हो रहा है, एक ट्रेडिशनल नॉलेज और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसकी सब्जेक्ट को लेते हुए एक बड़ा सम्मेलन हो रहा है।
हम्म। हम्म।
ये बहुत गर्व की बात है।
पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम मेधा तक, वाह!
यस यस
तो ये इस बार का विषय है आपका।
हाँ जी, वो फिजी में होने वाली विश्व हिंदी सम्मेलन में पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम मेधा तक ये सब्जेक्ट को लेते हुए आगे बढ़ रहा है।
हम्म।
बहुत अनोखा कार्यक्रम है। चाहते हैं कि बहुत अच्छा कार्यक्रम हो और सारे विश्व में ये हिंदी का बड़ा बढ़ावा हो।
जो भी आपके आदेश आते हैं कार्यालय से, मुख्य कार्यालय से, आप उसको भरपूर आप उसका योगदान करते हैं। और मैंने अभी देखा कि आपने इक्रीसैट के साथ भी आ, कुछ कार्यक्रम किया है, तो वो क्या है, उसके बारे में भी हम जानना चाहेंगे।
हाँ जी, हम सब जानते हैं इस साल इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स की सेलिब्रेशन हो रहा है और ये हैदराबाद या Telangana की सौभाग्य है, पचास साल से ज़्यादा international crop research institute ICRISAT यहाँ बसी हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत दिनों से बहुत मीनिंगफुल काम कर रहा है।
जी।
उसको ये ड्राई लैंड एरिया में जो है, जो वहाँ बसी हुई आ, लोग उबलने की जो धान्य होता है उसके ऊपर बहुत अच्छा रिसर्च करते हुए उसकी प्रिजर्व कर रहा है।
हम्म। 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 अच्छा।
जब इतना बड़ा इंटरनेशनल ईयर का सेलिब्रेशन हो रहा है, हम मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का रिप्रेजेंटेटिव होते नाते उस इक्रिसैट से हमने संपर्क किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी जो ये जनवरी एक तारीख से पंद्रह तारीख तक हुआ स्वच्छता पखवाड़ा में जो है उसको भी हमने भाग किया है।
हम्म।
वो लोग भी हमारा विदेशी मंत्रालय के ऑफिस में जो है एक मिलेट्स बूथ बनाया और एक मिलेट्स का जो है एक पब्लिसिटी मटेरियल, उसका स्टैंडीज और पोस्टर्स बना के रखते हुए हैं।
अच्छा। हम्म। अच्छा। जी। हम्म।
हम ये चाहते हैं कि मिलेट्स का जो यूजेबिलिटी है, उसका जो फ़ायदा है, हमारा विजिटिंग पासपोर्ट अप्लीकेंट्स भी ले ले।
हम्म। हम्म।
हाँ। हर दिन सौ, दो सौ, तीन सौ आदमी आते हैं हमारा ऑफिस को, वो सारे जो है वो मिलेट्स का ज्ञान पाए और उसका जो भी फ़ायदा है उसे उठाए।
हम्म।
एंड वो जो एक इंटरनेशनल एक प्रोग्राम चल रहा है उसका जो फ़ायदा जो है हर व्यक्ति तक पहुंचाने की हमारा तरफ से जो होने वाले प्रयास हम कर रहा है।
जी।
और रिसेंटली जो स्वच्छता पखवाड़ा में जो है हमें एक ब्लड डोनेशन कैंप शुरू किए थे चिरंजीवी चैरिटेबल ट्रस्ट लेते हुए।
हम्म।
चिरंजीवी गारू एक माने जाने एक कलाकार है, सिनी कलाकार है, उसको भी जो है, और साहब को भी जो है एक इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स का सेलिब्रेशन में हमारा कार्यालय में भाग किए थे।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
साहब ने जो है पत्रिका, पत्रकार के सामने कहा है, I take lunch with this millets.
हम्म। hmm.
वो ये सारे कहते हुए जो है in this whole celebration mood में जो एक, एक, एक अच्छा मैसेज गया है कि हम मिलेट्स को यूज़ करना चाहिए, हमारा जो अन्न पान में जो है वो मिलेट्स का एक भाग होना चाहिए।
अच्छा। हम्म। जी।
सो इससे हमारा तंदुरुस्ती बढ़ेगी और हमारा जो ट्रेडिशनल मिलेट्स वेराइटीज़ है वो प्रिजर्व भी होगी, उसको बनाने वाला फार्मर्स को भी थोड़ा फ़ायदा होगी।
हम्म। हम्म। जी।
अदरवाइज़ आने वाले दिनों में जो है कुछ ऐसा धान जो है वो लापता हो जाएगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये नहीं होने का हर व्यक्ति का काम है, ऐसा नहीं कि फार्मर की है, फार्मर है तो हम हैं, तो वाई ये हमारा सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हाँ। हाँ। जी, बिल्कुल।
हमारा जो इंडिजीनियस धान का वेराइटीज़ है वो सारे उसको हमें प्रोटेक्ट करें और उसका हमारा डेली फूड हैबिट्स में भाग करे और हमारा जो है देखभाल करे।
हम्म। हम्म। वाह!
जी।
सर तो आप तो मतलब दुगनी सेवा कर रहे हैं समाज की। एक तो आप पासपोर्ट के माध्यम से जन समुदाय की सेवा कर रहे हैं और साथ ही साथ उन्हें अच्छा आहार लेने के लिए भी प्रेरित कर रहे हैं।
जी। जी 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 जी।
तो अच्छा आहार लेने के बाद निश्चय है कि हर भारतवासी का स्वास्थ्य जो है वो अच्छा होगा और मस्तिष्क जो है वो और अच्छा होगा।
जी।
तो हमारा भारतवर्ष जैसे जाना जाता था कि वो बौद्धिकता के लिए जाना जाता था, यहाँ पर अनेकों किताबें लिखी जाती थी और पौराणिक कई हमारी जो इतिहास है वो बहुत ही मैं कहूँगी कि प्रचुर मात्रा में हमारे पास है, विश्व से सबसे ज़्यादा है। तो ये आप करते हुए पासपोर्ट सेवा कर रहे हैं। आने वाले दिनों में हमें क्या कुछ नया देखने को मिलेगा पासपोर्ट सेवा केंद्र में? क्या ये जो पद्धति आप अभी आपकी चल रही है ये इसी तरह चलती रहेगी या इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट भी होगा?
दस ग्यारह साल हो गया है पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट शुरू करते हुए।
हम्म।
हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की एक प्रयास जारी है जो passport PSP 2.0 version, मतलब second improvised version of the passport Seva project, इसकी पूरी तरफ से तैयारी दिल्ली में चल रहा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इसमें जो है एक स्पीडन अप, एक अति वेग से चलने वाली पीएसपी प्लेटफॉर्म मिलेगी लोगों को, उसमें और अन्य सुविधा भी
हम्म। मिलेगी।
पासपोर्ट एप्लीकेंट्स को दिया जाएगा। और इसके साथ ही एक ई पासपोर्ट का आयोजन भी चल रहा है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
पासपोर्ट में एक चिप एम्बेडेड हो सो दैट हमारा जो भी डाटा इंफॉर्मेशन है वो चिप में वो निक्षिप्त हो जाए, सो दैट जब बाहर में आप चलते रहते विदेश में जो है वो चिप स्कैनिंग पासपोर्ट्स का सुविधा है, बहुत देश वो उसको चला रहा है।
ओह! हाँ। अरे वाह! हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
उस उसमें शामिल होते हुए हमारा देश भी हम डेवलप्ड नेशन की तरफ चल रहा है, डेवलपिंग नेशन से, इस प्रयास से भाग से लेते हुए हमारा पासपोर्ट का चेहरा भी बदलने वाला है, उसमें सुविधा भी बदलने वाला है।
हम्म, हम्म। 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 जी। जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
आने वाले दिन में आ, ये ज़रूर है कि हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स अपना सेवा जो है और दुगुनीकृत करते हुए अप्लीकेंट्स का सेवा में जुड़े रहेंगे।
हम्म। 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 जी, ये आपने बहुत अच्छी बात कही सर कि चिप उसमें अ, लग जाएगी पासपोर्ट में, तो जिसके अ, ज़- माध्यम से हमारी जो जानकारी है वो हम कहीं भी मतलब किसी भी देश में अगर जाते हैं तो वहाँ पर वो आसानी से ले सकते हैं। अक्सर ये ऐसा एक सवाल मन में आता है कि पासपोर्ट लेकर हम जब विदेश जाते हैं, मान लीजिए किसी हादसे से या कहीं हमारे हाथ से खो गया या पानी में गिर गया, कुछ भी हो सकता है, कोई हादसा हमारे साथ हो गया और हमारा पासपोर्ट जो है वो नहीं रहा हमारे पास, तो उस समय हमें क्या करना चाहिए?
जी, अपना विदेश में जो है अपना भारत देश का मिशंस है, हाई कमीशंस है और काउंसलेट जनरल्स है, बहुत देशों में है।
हम्म। हम्म।
जहाँ भी जो है अपना भारतीय व्यक्ति अगर पासपोर्ट खो गया, वहाँ की मिशन में, हाई कमीशन में या काउंसलेट जनरल में जाकर रिपोर्ट करना चाहे, वहाँ सारे पाबंदी है, सो that उसका जो भी है वो वापस ही आने की एक इमरजेंसी पासपोर्ट की इमरजेंसी सर्टिफिकेट बोला जाता है, वो इश्यू करते हुए उसको भारत देश आने के प्रयास का है, जारी है।
हम्म। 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 अच्छा। हाँ।
वो यहाँ आने के बाद फिर अपना जो डॉक्यूमेंट्स है पासपोर्ट का इश्यूएंस का प्रयास कर सकता है।
हम्म, हम्म। तो वो जो सर्टिफिकेट दिया जाता है, क्या वो एक ही बार के लिए अ, उपयोग में लाया जा सकता है या उसे 2-3 बार यूज़?
हाँ जी, it is एक बार की यूज़ की फैसिलिटी है जी। ये इमरजेंसी सर्टिफिकेट वहाँ से जो फंसा हुआ है वो अपना भारत देश आने के लिए वन वे जर्नी माना जाता है उसको।
हम्म। हम्म। वन वे जर्नी।
जी
चलिए, ये भी एक जानकारी मैं मानूँगी कि हमारे दर्शकों को आज एक महत्वपूर्ण जानकारी मिल रही है। जो विदेशों में जाते हैं या अक्सर घूमने फिरने का शौक़ रखते हैं, तो उनको ये जानकारी मिलेगी कि अगर उनका पासपोर्ट वहाँ खो जाता है किसी माध्यम से, तो वो वहाँ के कॉन्सुलेट में जाकर अ, अपना परिचय दे सकते हैं और एक इमरजेंसी पासपोर्ट अ, वो ले सकते हैं और भारत देश वापस आ सकते हैं।
जी जी जी।
चलिए, अपने देश जैसा तो और कहीं होता नहीं है। हालांकि हमारे देश में भी लोग घूमने के लिए आते हैं, कई सारे विदेशी आते हैं, तो उनका अगर पासपोर्ट खो जाता है तो उसमें हमारी कोई सहभागिता होती है?
जैसे आपको मालूम है हमें इंडियन पासपोर्ट इंडियन सिटीजन को दिया जाता है।
हम्म।
जैसे अगर विदेशी यहाँ कुछ पासपोर्ट का कोई परेशानी है, वो अपना अपना देश की काउंसलेट जनरल पे जाए या हाई कमीशन पे जाए, वहाँ जो है उसकी सुविधा वहाँ उपलब्ध है।
हम्म। कॉन्सुलेट में जाकर, अच्छा, तो वो अपने कॉन्सुलेट में जाकर वहाँ अपनी अ, जो भी दुविधा है उसका निवारण कर सकते हैं।
जी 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 जी।
चलिए, ये भी जानकारी आपने बताया। मैं ये जानना चाहूँगी कि आज देश भर में लगभग कितने पासपोर्ट डेली बन रहे हैं?
एक बड़ा कार्यक्रम है जी और ये डाटा सुनने में आपको बहुत अच्छा लगेगा।
हम्म।
हर दिन seventy five thousand अपॉइंटमेंट्स रिलीव हो होते हैं। 75,000 लोग पासपोर्ट अप्लीकेंट्स अपना पासपोर्ट सेवा केंद्र में और पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र में जाके अपना एप्लीकेशंस प्रोसेस करते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
हर महीने 1 million passports are we are issuing.
हम्म। One million, वाह।
10 lakh, 10 लाख यानी साल में 1.2 करोड़ के पासपोर्ट इश्यू कर रहा है।
हम्म।
ये एक बड़ी कार्यक्रम है और ये इसका संख्या को जो है जैसे ज़रूरत पड़ते रहते हैं उससे थोड़ा बड़ा बढ़ावा भी देते आगे बढ़ रहा है।
अच्छा, तो इतना सारा पासपोर्ट जारी किया जा रहा है सर, क्या पहले हम अक्सर सुनते थे कि कुछ जाली पासपोर्ट भी जारी हो जाते थे, तो क्या आज भी इस तरह के अ, होने की संभावना है या हमने उस लाइन को क्रॉस कर लिया है कि अब वो नहीं हो सकता?
जी। अभी जो पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट में जो है एकदम एक फुल प्रूफ एक व्यवस्था कर चुके हैं।
हम्म। हम्म।
जो भी अप्लीकेंट है वो खुद आना चाहिए और वो अपना बायोमेट्रिक्स पासपोर्ट सेवा केंद्र में देना चाहिए, सो that उसका चेहरा फोटो ले लिया जाएगी और बायोमेट्रिक्स भी लिया जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये आइरिस का एक रिकॉर्डिंग भी हो जाती है।
हम्म। अच्छा।
सो ये इतना बायोमेट्रिक्स का एक फैसिलिटी को यूज़ करते हुए वो फर्जी पासपोर्ट का आ, संभावना जो है बहुत बहुत कम हो चुके हैं।
हम्म। हम्म।
It is almost impossible.
अच्छा। Okay.
लेकिन कोई जो है गलती डॉक्यूमेंट देखते देते हुए वो ले सकता है, लेकिन ये जो है पुलिस वेरिफिकेशन में या हमारा पासपोर्ट सेवा केंद्र में प्रोसेसिंग में आ, पकड़ा गया तो उसको हमें रिजेक्ट कर रहा है।
हाँ। जी। और अगर अ, मान लीजिए कि वो नहीं पकड़ा गया, तो जैसे आप लोग अ, ट्रस्ट कर रहे हैं नागरिकों के ऊपर, तो क्या नागरिकों की ज़िम्मेदारी होनी चाहिए? वो भी मैं चाहूँगी हमारे दर्शकों को आप बताइए।
जी, ये है, ये एक केंद्र प्रभुत्व की एक एक पब्लिक फैसिलिटेटिव प्रोग्राम है, पीएसपी प्रोग्राम।
हम्म।
इसमें जो है सारे जिम्मेदारी अप्लीकेंट के ऊपर दिया गया है।
हम्म।
इसमें जो डॉक्यूमेंट सबमिट होते हैं उसके ऊपर या गजेटेड ऑफिसर के सिग्नेचर ज़रूरत नहीं है, कोई एफिडेविट की ज़रूरत नहीं है और किसी का रिकमेंडेशन की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
वो सारे एप्लीकेशन सबमिशन में जो है एक अंडरटेकिंग होते हैं अप्लीकेंट की, जो भी हमें कह रहा हूँ, जो भी मैं सबमिट कर रहा हूँ, ये true to the fullest of my knowledge, to the best of my knowledge.
हाँ। hmm, hmm. Hmm, hmm.
So जैसे इतना एक कस्टमर फ्रेंडली, ये एक अप्लीकेंट फ्रेंडली एक सुविधा देने के बाद जो है इसमें एक अप्लीकेंट को भी एक जिम्मेदार बनता है कि वो सही डॉक्यूमेंट को प्रस्तुत करे और सही रहे और ट्रूथफुल रहे।
हम्म। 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 हम्म।
ये बात।
जी, आपने बहुत अच्छी बात कही कि जब सरकार इतने सारे कार्यक्रम हम सभी के लिए, हम सभी नागरिकों के लिए चलाती है, तो उसमें हमारी भी उतनी ही ज़िम्मेदारी बनती है कि हम जो भी कार्य कर रहे हैं, वो हमारे देश के हित में हो, हमारे हित में हो और उसकी जवाबदेही हमारी होती है।
या
तो बिल्कुल ये आपने बहुत अच्छी बात कही कि जितना सरकार हम पर भरोसा करती है, उतना ही नागरिक का भी कर्तव्य होता है कि वो भी अपने सरकार के साथ-साथ रहे और कोई ऐसा कार्य ना करे जो सरकार के अहित में या उसके अहित में हो।
जी। या
आपने ये बताया, आगे आप अ, ये हमें बताइए कि देश भर में जो इतने पासपोर्ट हम जारी कर रहे हैं, तो उनको किस तरह से किया जाता है? इतना बड़ा नंबर आपने बताया, तो उसको किस तरह से सुचारू आप किस तरह से वो कार्यक्रम चल रहे हैं और विद्यार्थियों के लिए ख़ास तौर पर इसमें क्या सुविधाएँ हैं?
जी, देश का अब तो देख लिया है और Telangana में जो है हर दिन जो है 3500 आदमी लोग अब अप्लीकेंट्स आते हैं और एवरी डे 3500 को अटेंड करते हुए और पिछले साल जो है हम 6.59 लैक्स पासपोर्ट हमने इश्यू कर चुके हैं और ये जो है वन ये करीबन एक लाख से अधिक पासपोर्ट्स
हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
जो नॉर्मल जो कोरोना के प्रीवियस में जो नॉर्मल ईयर हुआ करती थी, वो नॉर्मल ईयर जो टॉप ईयर, टॉप ईयर हुआ करती उससे जो है एक लाख से ज़्यादा हमने पासपोर्ट इश्यू कर चुके हैं।
हुँ, हुँ। हाँ। हाँ। अच्छा।
ये इतना ये बड़ा काम जो है ये हुआ है हमारा लोकल पुलिस का रीजनेबल सपोर्ट और पोस्टल अथॉरिटीज़ का एकदम अच्छा सपोर्ट।
मदद। जी।
ठीक है जी। हमारा Telangana क्षेत्र में पुलिस पुलिस व्यवस्था है, चार पाँच दिन में पुलिस वेरिफिकेशन कंप्लीट करके भेज देते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
Okay, it is considered one of the best.
Hmm, hmm.
Okay, recently हुआ Regional Passport ऑफिस कॉन्फ्रेंस में जो है हमारा Telangana पुलिस ने एक प्रशंसा पत्र भी लिया है, one of the best police verification state को मानते हुए।
हुँ। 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 अच्छा। ओह!
और पोस्टल अथॉरिटीज़ भी जो है हर दिन शाम को जो है पाँच बजे हमसे जो भी पासपोर्ट प्रिंटेड है उसको ले लेते हैं स्पीड पोस्ट माध्यम के द्वारा एंड वो लोग भी जो है द नेक्स्ट डे उसको हर घर जाके उसको डिलीवरी करते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सो, इतना बड़ा कार्यक्रम एवरी डे एक बड़ा मेला, 3500 एजुकेटेड जो दुनिया में हर जगह कोने कोने जाके काम करते, कुछ तरक्की करते हुए देश की और अपना गांव के अपना परिवार की जो ख्याति लेने वाले इतना एनलाइटेंड सिटीजन को हर दिन 3500 को हम डील करते हैं।
हुँ, हुँ। हाँ। लोग जी। हाँ। जी, जी।
और ये बहुत सिंपल बात नहीं है।
नहीं है।
और ये करते हुए उसकी एक्सपेक्टेशंस को मीट करते हुए लगातार हम काम करते जा आ रहा है।
हुँ। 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 हुँ।
और आपको कहने के लिए ये बात होगी, जो कोरोना टाइम में except those that complete lockdown period को छोड़ते हुए बाकी सारे दिनों में जो है पासपोर्ट सेवा कभी बंद नहीं हुई है।
hmm, hmm. हाँ। अच्छा।
हमने भले पासपोर्ट सेवा केंद्र जो फील्ड में है वो उसको बंद किया होगा, लेकिन एक इमरजेंसी पासपोर्ट इश्यूएंस सेंटर हमारा आरपीओ सिकंदराबाद में खुला है।
अच्छा।
सो, सारे कोरोना साल में पिछले साल और इसके पहले पिछले पहले साल भी जो है हमारा सेवा लगातार जारी था।
हाँ। हुँ, हुँ।
ये हमारा सौभाग्य है, ये गॉड्स गिवन अपॉर्चुनिटी।
हुँ।
जैसे एक क्राइसिस आता है, एक अनसीन, कभी ना सुना है, कभी ना देखा है, ऐसा कुछ एक।
हुँ। जी। हुँ। ना देखा है, जिन जो जिसकी कल्पना ही नहीं की थी हमने।
हाँ जी, इसमें जो है मैं मैं सबकी आभारी हूँ।
जी। हुँ।
हमारा पास सारे पासपोर्ट ऑफिस की स्टाफ और पुलिस डिपार्टमेंट और पोस्टल डिपार्टमेंट, हम सारे लगे हुए थे, सो that किसी की इमरजेंसी है, किसी का ट्रीटमेंट जाना है, किसी का जाके लेके आना है, कोई स्टक हुआ है, ये सारे जो ये सारे एक्सीजेंसीज को हमें पार किया है।
हुँ। हुँ। हाँ। हाँ। जी। अच्छा।
ये अपना सौभाग्य है कि देश सेवा में जो है जैसे एक मौका मिलता है, you need to raise to the occasion beyond yourself.
हाँ। hmm.
ये मैं गर्व से कहता हूँ कि हमारा Telangana सारे कर्मचारी जो पुलिस है, हम है, पोस्टल है, हम we lived up to the occasion.
बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ। जी, तो आपको मैं बहुत-बहुत बधाई भी देती हूँ, आपकी सारी टीम को मैं बधाई देती हूँ कि आप लोगों ने इतना अ, काम किया और उसको बंद ना रखते हुए ज़रूरतमंदों की उस समय पर आप लोगों ने मदद की, जाकि ताकि वो अपने परिवार से अ, मिल सकें और एक बार फिर ऐसे समस्या ऐसे मतलब कठिन समय में वो अपने परिवार के साथ हो सकें।
जी धन्यवाद। जी जी जी।
जी, तो अ, आप निश्चय ही बधाई के पात्र हैं। जब पासपोर्ट की हम बात करते हैं, तो उसमें जब एक व्यक्ति पासपोर्ट के लिए अप्लाई करता है, तो उनको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, वो भी मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को बताएँ।
पासपोर्ट अप्लीकेंट है वो जब से नया एप्लीकेशन को आ जाए या रिन्यूअल पे आ जाए, वो करंट रेसिडेंशियल एड्रेस देना बहुत ज़रूरी है। और दुनिया बहुत ग्लोबल विलेज बन चुके हैं। कोई लड़का एक छोटा गांव के है, लेकिन वो पढ़ते पढ़ते आगे बढ़ते हुए कहीं शहर में पहुंच गया, कोई बहुत अच्छा काम कर रहा है। सो ये अप्लीकेंट के भलाई के लिए है, वो करंट जहाँ भी रहते हैं उसी पता का डिटेल्स पासपोर्ट एप्लीकेशन में दे और उसी का डॉक्यूमेंट्स दे। ये नेटिव प्लेस में, नेटिव प्लेस सबसे प्यारा है, सबकी प्यारा है, इसका मतलब ये नहीं कि पासपोर्ट जो है नेटिव प्लेस का ही एड्रेस से बने।
जी।
It is not a residence proof. ये पासपोर्ट जो है एक डायनेमिक डॉक्यूमेंट है, विच ट्रैवल एनेबलिंग डॉक्यूमेंट, आपको दुनिया को दिखाने वाली डॉक्यूमेंट। इसमें जो है वो करंट एड्रेस रहना आपके लिए उचित है, क्योंकि जैसे हमें कोई ऑब्जर्वेशन, रॉन्ग ऑब्जर्वेशन मिली, चाहे आपसे कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं, हम उस करंट एड्रेस का जो भी है वहाँ एड्रेस को लेटर लिखते हैं।
हुँ।
अगर वो नेटिव प्लेस में है, नेटिव प्लेस में कोई ना, आप नहीं रहोगे, वहाँ जो भी है वो लोग उसको इतना ज़्यादा मान्यता नहीं पाए, नहीं दे पाएंगे, उस समय जो है थोड़ा परेशानी हो सकता है।
हुँ। जी।
इसलिए जो है करंट एड्रेस दे दे। और सेकेंडली जो है अपना अपीयरेंस जो है, जो जनरल अपीयरेंस जो है वो वो रहे।
हुँ।
ऐसा नहीं कि ये पासपोर्ट एप्लीकेशन सबमिशन प्रोसेस में आ गया, आप सारे जो है बाल निकाल के आ गया, <laughs> लेकिन आपका जनरल अपीयरेंस को इंश्योर करना that is good for you.
हुँ।
जैसे आप चार साल के बाद कहीं फॉरेन ट्रिप में जा रहे हो तो आपका डिफरेंस एकदम अलग हो गया, then they will unnecessarily question you.
question hmm, वहाँ पे
इसलिए जो है ये देखते हुए, और जब भी पासपोर्ट ऑफिस को आते हो एप्लीकेशन सबमिट करने में थोड़ा समय स्पेंड करना चाहिए। इतना यूज़र फ्रेंडली वेबसाइट है W W W dot passport India dot G O V dot in. इसमें जो है facts and queries, facts and queries भी है, इसमें क्वेश्चन एंड आंसर्स भी है।
हम्म।
वो सारे देखते हुए you get full knowledge कि नॉर्मल में अप्लाई करना चाहिए, तत्काल में अप्लाई करना चाहिए, तत्काल का एलिजिबिलिटी क्या है, ऐसा ऐसा कहते हुए आपका समय को आप प्रॉपरली यूज़ कर सकते हो।
हम्म।
एक बार जब पासपोर्ट सेवा केंद्र को जाओगे आपका सारे काम करके वापस आना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अनप्रिपेयर्ड चला गया फिर वहाँ फिर वापस आओगे, अगेन you take appointment, ये सारे जो है अपना ऊपर एक अननेसेसरी बर्डन हो जाएगी।
appointment
दूसरी जो है आपकी जो है प्रीशियस टाइम आपकी वेस्ट हो रहा है। ये सारे जो है जी it is all individual responsibility है। कहीं भी सरकारी ऑफिस को जाते हो थोड़ा तैयारी करके सारे डॉक्यूमेंट को ओरिजिनल लेते हुए, ठीक है, फर्स्ट टाइम जा रहा है हो, जो भी ग्रेजुएट है first time they are going, they have to take their academic certificates along with them.
hmm hmm.
जो डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है ओरिजिनल होना चाहिए।
जी।
और इसके अलावा जो है एक ऑनलाइन स्टोर करने की फैसिलिटी भी है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो।
हम्म। अच्छा।
ये सारे चीज़ें दृष्टि में रखते हुए अप्लीकेंट जो है आगे बढ़ना चाहिए, सो that अपना टाइम को जो है वो प्रॉपरली मैनेज कर पाए।
हम्म। अच्छा, और अपनी जो सेवाएँ उसको चाहिए वो उसको मिल जाएँ और समय पर मिल जाएँ।
जी।
अगर वो सही सही तैयारी के साथ जाता है तो उसको भी परेशानी नहीं होगी और ना ही पासपोर्ट देने बनाने वालों को परेशानी होगी।
सही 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 सही
तो दोनों को परेशानी नहीं होगी अगर वो तैयारी के साथ जाते हैं।
एग्जैक्ट।
बिल्कुल आपने सही बात कही कि हम कहीं भी जाते हैं तो हमें एक तैयारी के साथ जाना चाहिए। हमारे जो जो डॉक्यूमेंट्स हैं ऑलरेडी वो जब मेंशन है वेबसाइट पर हर जगह कि हमें क्या क्या लेकर जाना है। अच्छा, मैं एक आपसे ये पूछना चाह रही थी सर, टेंथ का सर्टिफिकेट जनरली इसमें मांगते हैं, तो वो क्या for date of birth certificate मांगते हैं या वो कंपलसरी होता है?
ऐसा कुछ नियम है जो माइनर्स और सीनियर सिटीजन को छोड़ते हुए जो है बीच वाले को जो है दो टाइप की पासपोर्ट इश्यू करते हैं, M E C N R E C R, immigrancy check not required, immigrants check required.
हम्म। जी। हम्म। hmm. hmm. Hmm.
So हमें ऐसा है कि दसवें क्लास पास होने वाली पासपोर्ट होल्डर जो है he knows about his rights, वो जब बाहर जाएगा वो अपने आप संभालेगा।
हम्म। हम्म। जी।
अगर इसलिए जो है वो दसवें क्लास सर्टिफिकेट जो फर्स्ट टाइम जाते हैं, जो माइनर माइनर नहीं होते हुए और सीनियर सिटीजन नहीं होते, वो प्रोडक्टिव एज में उसके वो अगर क्वालि वो, वो पढ़ा हुआ है वो डॉक्यूमेंट लेकर जा ले लेके जाना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
वो लेके गया तो उसको E C N R passport issue हो जाता है, Immigration check not required.
हाँ। Okay.
और वो टेंथ क्लास तक भी पढ़ाई नहीं है, उसको जो है E C R passport issue करता है, that is good for the passport holder. क्योंकि जैसे एयरपोर्ट में जो उसको एक स्पेशल चेक होते हैं टू इंश्योर that उसको जो है अननेसेसरी फ़ायदा नहीं उठा रहा है कोई With a wrong reason, ठीक है।
हाँ, हाँ। okay. हम्म।
कोई टूरिस्ट वीज़ा में लेके जा रहा है कहीं काम करने में, या कोई उसको काम करने लेके जा रहा है विदाउट his acceptance, ये सारे चेक करने के लिए एक इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड होता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसलिए जो अगर एजुकेटेड है उसका ई सी एन आर होता है, वो अनएजुकेटेड नहीं है उसको immigration check required passport issue करते हैं। वो एक्चुअली वो पासपोर्ट होल्डर के हित में है।
अच्छा, तो स्टूडेंट्स के लिए अ, कुछ स्पेशल बेनिफिट होता है क्या स्टूडेंट पासपोर्ट जो अप्लाई करते हैं?
हाँ जी, स्टूडेंट्स का जो है आ, उसको स्पेशल रिक्वायरमेंट मानते हुए फ़ीस में थोड़ा रियाज है।
हम्म। अच्छा।
नॉर्मल अप्लीकेंट्स को हमें पंद्रह सौ लेते हैं, वो स्टूडेंट का जो है नाइन हंड्रेड रुपीज़ है।
हम्म। हम्म।
और दूसरे डॉक्यूमेंट्री रिक्वायरमेंट में भी कुछ रियाज है, जैसे तत्काल पासपोर्ट जनरल बड़े लोगों के लिए है जो है तीन डॉक्यूमेंट मानते हैं, बट फॉर माइनर अगर कोई स्टूडेंट बिलो एटीन एटीन ईयर्स अगर कोई तत्काल सेवा लेना है उसको सिर्फ दो डॉक्यूमेंट माना जाता है, ये सुविधा है।
हम्म। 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 अच्छा, तो ये स्पेशल सुविधा भी आपने दे रखी है। काउंटर्स में भी उनको क्या प्राधान्यता दी जाती है या उनको कोई मतलब उनके लिए अलग से कोई काउंटर वगैरह स्टूडेंट्स के लिए?
या वो पीएसके में जाते हैं, वहाँ जो है माइनर्स की और सीनियर सिटीजन्स की और mother with small children, small infants, इसकी जो है एक यस टोकन की सुविधा है।
हम्म। hmm. हम्म।
वहाँ जाने के बाद एक नॉर्मल क्यू लाइन में नहीं जाते हुए एक स्पेशल टोकन की इश्यू किया जाता है, वहाँ वो सब वो सुविधा है।
हम्म।
जी।
जी, तो ये सारी सुविधाएं आप हमारे जितने भी जन समुदाय हैं सभी को प्रदान कर रहे हैं और आपने बताया कि हर दिन इतने ज़्यादा पासपोर्ट आप सभी को जारी कर रहे हैं और सभी लोग मतलब जागरूक बन रहे हैं और उन्हें अपने अधिकारों का भी ज्ञान है, साथ ही साथ आपने बताया कि अपने कर्तव्यों का भी ज्ञान उन्हें होना चाहिए। और इतने सारी रियायतों के बाद आप सभी को चाहते हैं कि सभी लोग इस सेवा में आपकी आपका सहयोग लें और दें, दोनों ही चीज़ें हैं।
जी।
और साथ ही साथ आपने अभी जो मिलेट्स का अपने यहाँ पर वो स्टॉल लगाया है आप बता रहे थे, तो उससे भी वो लोग जो वहाँ पर आते हैं, जो वहाँ बैठे हैं वेटिंग उसमें पीरियड में हैं, वो उसकी जानकारी ले सकते हैं और अपने स्वास्थ्य को और बेहतर बढ़िया कैसे बनाया जाए उसकी जानकारी भी वो ले सकते हैं।
जी।
बिल्कुल, हम एक अभी ऐसे फेज़ में हैं हमारा देश जब हम आ, मतलब डेवलपिंग से ऑलमोस्ट डेवलप की तरफ, मतलब हम अब विकासशील से विकसित की तरफ एकदम बढ़ चुके हैं और कुछ ही मैं मानती हूँ कि कुछ ही समय में हम अपने आप को विकसित देशों की श्रेणी में रख पाएंगे और आप लोगों की मदद जो है इसमें बिल्कुल अनिवार्य है हमारे देश के सभी नागरिकों के लिए। तो ऐसे में जाते-जाते आप हमारे जो जनसमूह हैं उनको कुछ संदेश देना चाहेंगे?
सी, भारत देश जो है ऐसा एक ऐसा एक फेज़ में है, so many things are happening, बहुत अच्छे अच्छे चीज़ हो रहा है। विदेश में इतना मौका अपॉर्चुनिटीज़ है। हम चाहते हैं कि हमारा क्षेत्र में जो भी हर ग्रेजुएट के साथ एक पासपोर्ट हो और इंडिया से बाहर जाए और वहाँ की अपॉर्चुनिटीज़ ले, उससे फ़ायदा उठाए और वो अपना खुद की और अपना समाज की और अपना देश की जो भी एक एक फ़ायदा होता है, एक बेनिफिट होता है, एक प्रशंसनीय काम होते हैं, वो करे और हमारा भारत देश की ख्याति बढ़ाए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हाँ।
हम लगातार पासपोर्ट इशुएंस में लगे हुए हैं। हम चाहते हैं इमरजेंसी में जो है पासपोर्ट के पीछे ना पड़ते हुए थोड़ा एडवांस में, जैसे ग्रेजुएट होते ही, जैसे आपको आइडिया है कि भाई बाहर जाके वहाँ की जो फैसिलिटीज़ को यूज़ करना है, ऐसा कुछ आइडिया है, immediately when you are not in emergency passport को अप्लाई करना चाहिए और पासपोर्ट को आपका हाथ में रखना चाहिए। ये दस साल की ट्रैवल इनेबलिंग डॉक्यूमेंट है, दस साल की जैसे एक्सपायरी होता है वो एक्सपायरी डेट को देते हुए आप टाइमली उसको अप्लाई करना चाहिए।
हम्म।
जैसे ज़रूरत पड़ेगा तब रिन्यूअल पे जाना, ज़रूरत पड़ेगा तब जो है पासपोर्ट का अप्लाई करना, it is not advisable. So मैं रिक्वेस्ट ये करता हूँ कि हमारा Telangana में बहुत डिमांड है, बहुत पढ़े लिखे हुए लोग हैं अमेरिका में, यूरोप में। हमारा Telangana की और तेलुगु लोग बहुत बाहर जाके बहुत तरक्की कर रहा है। मैं ये चाह मैं मेरा रिक्वेस्ट यही है कि टाइमली पासपोर्ट सेवा के अप्लाई करें वो और इमरजेंसी में जो है पासपोर्ट के पीछे ना पड़े, ये मेरा रिक्वेस्ट है।
जी। जी, आपने बहुत अच्छी बात कही कि अ, समय रहते हमें अपना कार्य कर लेना चाहिए और तुरंत जब समय आता है तब हमें परेशान नहीं होना चाहिए।
जी। जी जी जी।
तो हर चीज़ की प्लानिंग होनी चाहिए। तो बहुत अच्छा आपने संदेश दिया कि समय रहते हमें अपना पासपोर्ट ही नहीं बल्कि बाकी काम भी हमें समय रहते ही कर लेना चाहिए।
जी।
जी, तो उससे जीवन में आप जो करना चाहते हैं उसमें एक सुविधा बनी रहती है और आपका दृष्टिकोण भी अ, सुदृढ़ रहता है कि हमें क्या करना है। जी, आपने आपने अपना समय निकाला, यहाँ पर इतना समय दिया हमें, आपका हम बहुत-बहुत धन्यवाद देते हैं। आप यहाँ पर आए, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद जी, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
अक्सर हम देखते हैं कि हमारे जीवन में हम अगर कुछ करना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, तो उसकी कोई ना कोई प्रेरणा हमारे पीछे ज़रूर रहती है। आज के हमारे विशिष्ट अतिथि ऐसे ही थे जो अपने कर्म पथ से बिल्कुल अपने जन समुदाय को जो मदद वो पहुंचा रहे हैं और जितना कर्मशील हमें वो देखने में लगे, उनके कार्यों को हमने देखा कि वो कोरोना काल में भी उन्होंने अपने सेवाएं सभी को प्रदान की, जिससे कि हमारा जो जन समुदाय है वो आपस में एक एक साथ बना रहे और किसी को कोई परेशानी ना हो। और आज वो अपने साथ साथ कई और सुविधाएं वहाँ पर प्रदान कर रहे हैं। स्वास्थ्य के बारे में वो ज्ञानवर्धन कर रहे हैं, रक्तदान के बारे में वो सभी को प्रेरित कर रहे हैं। तो ऐसे कई अनेकों छोटे छोटे काम वो करते रहते हैं। तो इससे हमें प्रेरणा लेनी चाहिए और हमें भी अपने जीवन में कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे हम तो लाभप्रद हों ही, साथ ही साथ हमारे साथ जो सहयोगी हैं, हमारे परिवार वाले हैं या हमारे गांव क्षेत्र के लोग हैं, सभी को कुछ ना कुछ सुविधा हमारी वजह से ज़रूर मिलनी चाहिए। फिर होगी मुलाकात Chameli कार्यक्रम में अगले हफ्ते। तब तक के लिए अलविदा हैदराबाद।